Good morning students. Today's revision topic is from chapter number 6 that is natural resources. Natural resources are the naturally occurring substance which are considered very valuable for the survival of all living things on the earth. जो नेचुरल रिसोर्स हैं जो हमें जो हमें नेचुरली मिले हुए हैं सब्सटेंस ठीक है जो हमें नेचर ने दिए हैं और वो हमारी सर्वाइवल वो हमें वो हमारे रहने के लिए क्या होते हैं लिविंग थिंग्स जो हम मतलब हम लोग वो हम लोग के सर्वाइवल के लिए क्या बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल होते हैं ठीक। Our planet is gifted with the wide range of natural resources such as water, land, forest, animals, uh, sunlight and minerals. जो हमारी uh, हमारी प्लानट है अर्थ वो क्या है वो बहुत सारे ऐसे natural resource gift natural resource ने गिफ्ट किया है कौन कौन से uh, ऐसे हैं जैसे वाटर हो गया लैंड फॉरेस्ट ये सब क्या ये आपके नेचुरल गिफ्ट हैं ठीक है जो हमें नेचर ने दिए हैं ठीक। These resources are the gifts of nature और इन रिसोर्सेज को हम क्या बोलते हैं इन रिसोर्सेज को हम गिफ्ट्स ऑफ नेचर बोलते हैं नेचर ने जो हमें दिए हैं ठीक है। Now natural resources can be two, uh, can be of two types. There are renewable resources and second one is non-renewable resources. Uh, first क्या है आपके renewable resources. Renewable resources are the resources which can be used again and again. They are inexhaustible. जो आपके रिन्यूएबल Resources हैं वो क्या है वो आप बार बार यूज़ करते रहिए ठीक है वो वो कभी वो इन इनएग्जॉस्टेबल है मतलब ख़त्म नहीं होने वाले हैं ठीक है। जैसे तो आपके रिन्यूएबल Resources कौन कौन से होंगे सनलाइट है वाटर है एयर है ये क्या ये ये आपके एग्जाम्पल है रिन्यूएबल Resources के। जैसे ये देखिए ये ये आपका क्या है ये रिन्यूएबल Resources का एग्जाम्पल है ठीक है। ये ये आपका सोलर सिस्टम है जो सनलाइट को एब्जॉर्व करता है और जिसका हम यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिक बल्ब और इलेक्ट्रिक फैन को चलाने के लिए ठीक है। Now second one is non renewable resources. Non renewable resources are the resources which are exhaustible and can not be replaced. ये जो भी नॉन रिन्यूएबल Resources हैं ये क्या है ये आपके एग्जॉस्टेबल हैं and can not be replaced. ये ये अगर हम ज़्यादा यूज़ करेंगे इनका बहुत ज़्यादा टाइम तक यूज़ करेंगे तो ये क्या ये ख़त्म हो जाएंगे और इनका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है ठीक है। और ये they exist only in a fixed amount and can not be remade. ये जितने भी non renewable non renewable resources हैं ये क्या ये एक फिक्स्ड अमाउंट में है और इनको हम दोबारा नहीं बना सकते हैं। तो fossil fuel, iron, uranium, petroleum petroleum and coal are the example of non renewable resources. Now uses of natural resources. The uses of natural resources are immense. Some natural resources can be used directly and some need to be processed before use. जैसे कि जो हमारे नेचुरल Resources हैं उनको हम कुछ कुछ नेचुरल Resources ऐसे हैं जिनको हम डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं और कुछ ऐसे हैं जिनको हमें प्रोसेस करने की ज़रूरत पड़ती है। एयर, वाटर, सनलाइट को हम तो डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं ठीक है।
और जैसे पेट्रोलियम हो गया, इसको हम डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है? इसको इसको हम इसके नेचुरल फॉर्म में यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसको यूज़ करने के लिए क्या हमें इसको, इसके प्रोसेस करनी पड़ती है, ठीक है? जैसे petroleum is that is taken out from the earth in a crude form, ठीक है? जब हम पेट्रोलियम को अर्थ से निकालते हैं तो वो अपने क्रूड फॉर्म में होता है, फिर इसको रिफाइन किया जाता है, तो रिफाइनिंग के बाद कौन कौन सी चीज़ें मिलती हैं आपको? Petrol, diesel, kerosene and other products. जब उसको रिफाइन किया जाता है तब आपको पेट्रोल, डीजल, कैरोसिन मिलता है। आप उसको डायरेक्टली निकाल के हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। और नेचुरल Resources, ये आप डायग्राम में देख रहे हैं ना, ये विंड एनर्जी, इस जो हमारी हवा होती है उसको क्या, उसको उसको विंड एनर्जी में चेंज किया जाता है। अब ये क्या है, ये वाटर वाटर है आपका, ठीक है, डैम बना के ये क्या किया गया, इस, इसको हम वाटर को हम किस किस लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए, ये आपका सोलर सिस्टम है, ठीक है। सोलर सिस्टम क्या आता है, सनलाइट को एब्जॉर्ब करके क्या इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को चलाने के लिए क्या इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। Wind energy is also used for producing electricity. ये सब ये इन सब चीज़ों का जो हमारी नेचुरल Resources का उपयोग करके हम क्या, हम इनसे बहुत सारी चीज़ें यूज़ में करते हैं, जैसे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। ये सब क्या है, ये सब इसके नेचुरल Resources के यूजेस हैं। Now next is conservation of natural resources. We have learned about the importance of natural resources. Since many natural resources are non-renewable, we must do something to preserve them. जैसे हमने पढ़ा भी कि कुछ नॉन रिन्यूएबल Resources हैं, वो क्या, वो आपके ख़त्म हो सकते हैं, इन एग्जॉस्टिबल हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें उनको प्रिजर्व करना चाहिए, हमें उनका, उनका वेस्टेज जो फालतू का वेस्टेज हो रहा है उससे हमें क्या रोकना चाहिए, हमें ज़्यादा उसको कंज्यूम नहीं करना चाहिए, उसको कंजर्व करना चाहिए, ठीक। Air, water and land are being affected due to over use. ये एयर, वाटर एंड लैंड ये क्या होता है, ये अफेक्ट करें इनका हम अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ इस्तेमाल करेंगे, ओवर यूज़ के कारण क्या ये आपकी चीज़ें इफेक्ट हो रही हैं। Many plants and animal species have become extinct and many other are on the verge of extinction. जो बहुत सारे ऐसे पेड़ पौधे हैं और एनिमल्स हैं, वो उनकी स्पीसीज क्या है, वो आपके ख़त्म होने के कागार पे हैं, ठीक है। या तो कुछ तो ख़त्म हो गए और कुछ उनके ख़त्म होने के कागार पे हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें अपने सारे नेचुरल Resources को कंजर्व करना चाहिए, प्रिजर्व करके रखना चाहिए, ठीक है, हमें उन्हें बचाना चाहिए। So thank you class.